नमस्कार दोस्तों, मैं Hemendra कुमार आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube चैनल Ultimate Lakshya पे। दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि मैं हिस्ट्री का क्लास ले रहा हूं, तो आज ये मेरा Ancient history का आखिरी पार्ट है जो कि तेरहवां पार्ट होगा। फिर उसके बाद हम लोग जो है इसके बाद बढ़ेंगे मॉडर्न ये मेडिवल हिस्ट्री में, जिसे हम लोग मध्यकालीन इतिहास कहते हैं। ठीक है दोस्तों, तो अभी तक में जो हम लोगों ने जो पढ़ा है, हम मैं उस एक कोशिश करूँगा कि एक बार जो उसका पूरा का पूरा जो मैं रिवीजन आपको करवा दूँ, तो उसके लिए मैं एक क्वेश्चन आंसर का भी एक सेट आप लोग के लिए लेके आऊँगा। तो अभी जो आज का जो वीडियो होगा वो होगा मतलब जो पहले हम लोग जो पुराना पढ़े हुए हैं, पिछला पार्ट जो पढ़े हुए थे उसका क्वेश्चन आंसर होगा। उसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे जो आज का टॉपिक है, जो क्या है कश्मीर के राजवंश है और भी बहुत सारा जो राजवंश है उसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। तो ये जो हमारा आखिरी टॉपिक है इसके बारे में हम लोग पढ़ेंगे। लेकिन टॉपिक शुरू होने से पहले मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ कि यदि अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब कर ले, बेल आइकन को क्लिक कर दे। और जो भी बेल आइकन क्लिक करने से क्या होगा, जो भी आप वीडियो देखना चाहेंगे वो आप तुरंत देख सकते हैं और जो हम लोग जो वीडियो अपलोड करेंगे वो आपको तुरंत मिल जाएगा। और वीडियो देखने के लिए जो है डिस्क्रिप्शन जो है सारा वीडियो के लिंक में भी दिया हुआ है और आप जो है वीडियो के ऊपर जो आई आइकॉन है वहाँ से भी वीडियो का डिस्क्रिप्शन प्राप्त कर सकते हैं। तो दोस्तों चलिए शुरू करते हैं अब। तो पहले हम लोग क्वेश्चन आंसर से स्टार्ट करेंगे। तो क्वेश्चन आंसर जो है हमारा पहले होगा मल्टीपल चॉइस है। तो पहला क्वेश्चन क्या है कि काशी तमिलनाडु में कौन से मंदिर में पल्लवों और पल्लवों पल्लव राजाओं और रानियों की आदमकद तस्वीरें लगी हुई है? तो कैलाशनाथ मंदिर में लगी हुई है। ठीक है, नेक्स्ट आगे क्वेश्चन देखते हैं कि राष्ट्रकूट वंश का जो पहला शासक कौन था? तो ये कौन था? ध्रुव था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि राष्ट्रकूट वंश के शासकों ने एलोरा एवं एलिफेंटा गुहा मंदिरों का निर्माण कहाँ करवाया था, वह किस राज्य में है? तो महाराष्ट्र में है। कल हम लोग देखे भी थे कि महाराष्ट्र में हम लोग कैसे जो है एलोरा और एलिफेंटा की गुफाएं हैं। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग कि राष्ट्रकूटों ने अपने राज्यों का राज्यों के किस धर्म के व्यापारी को बसने के लिए उनके धर्म प्रचार की स्वीकृति दी थी? तो मुसलमान को इस्लाम धर्म के लिए उन्होंने स्वीकृति दे दी थी राष्ट्रकूटों ने। आगे बढ़ते हैं हम लोग कि राष्ट्रकूट वंश का जो संस्थापक है ये कौन था? तो ये था दंती दुर्ग। ठीक है, आगे बढ़ते हैं कि ये जो है अमोघ वर्ष किस धर्म का अनुयायी था? तो अमोघ वर्ष जो है ये जैन धर्म का अनुयायी था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। आगे सातवां क्वेश्चन है क्या है कि सोमेश्वर प्रथम ने किसे अपनी राजधानी बनाया था? तो कल्याणी को अपनी राजधानी बनाया था। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। चालुक्य वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? तो विक्रमादित्य चतुर्थ जो था वो चालुक्य वंश का सबसे प्रतापी राजा था। आगे बढ़ते हैं आठ नौवां क्वेश्चन की तरफ। तो नौवां क्वेश्चन हमारा क्या है कि चालुक्य वंश के कौन से शासक थे जिन्हें जितेंद्र का मेगुती मंदिर बनवाया था जिन्होंने? तो कौन से हो गए? पुलकेशिन द्वितीय ने बनाया था, जिसको हम लोग पुलकेशिन टू के भी नाम से जानते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। किसे मंदिरों का शहर कहा जाता है? तो एहोल, यानी वर्तमान में कर्नाटक राज्य के जिले जो क्या नाम है बागलकोट है, जो कि कहाँ पर है? ये आपका कर्नाटक राज्य में है। ठीक है, तो ये बागलकोट जिला में जो है ये कौन क्या है, इसे मंदिरों का शहर भी कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं चोल काल की प्रतिमाएँ संसार की सबसे उत्कृष्ट धातुओं की प्रतिमाओं से गिनी जाती है। वह धातु कौन सी है? तो कांस्य है। ठीक है, कांस्य को हम लोग हिंदी में क्या बोल, इंग्लिश में क्या बोलते हैं? ब्रॉन्ज बोलते हैं। तो ये जो प्रतिमाएँ हैं वो कहाँ, कौन सी धातु की बनी थी? तो ब्रॉन्ज की यानी कांस्य की बनी हुई थी। नेक्स्ट बढ़ते हैं। देवगिरी के यादव वंश की स्थापना किसने की थी? तो भिल्लम पंचम ने की थी। तो यादव वंश की स्थापना किसने की थी? कल हम लोगों ने बताया था, भिल्लम पंचम ने। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि ये होयसल वंश जो है, होयसल वंश का अंतिम वीर जो शासक था भल्लाल तृतीय, उसे किसने हराया था? तो मलिक कफूर ने हराया था। अब मलिक कफूर कौन था? तो मलिक कफूर क्या था? अलाउद्दीन खिलजी का सेनापति था मलिक कफूर। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। काकतीय वंश के राजा रुद्रदेव देव ने किसने कितने वर्षों तक शासन किया था? तो 35 वर्षों तक शासन किया था। किसने? काकतीय वंश के राजा ने। आखिरी क्वेश्चन है पंद्रहवां क्वेश्चन जो मल्टीपल चॉइस का, फिर हम लोग और भी थोड़ा सा और क्वेश्चन देखेंगे ताकि आपका जो है पूरा अच्छे से रिवीजन हो जाए। तो क्वेश्चन क्या है कि अभिलेखों के अनुसार गंग वंश का प्रथम शासक कौन था? तो कोंकणी वर्मा था। ठीक है दोस्तों, अब आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने पल्लव वंश की स्थापना की थी? तो पल्लव वंश की स्थापना किसने की थी? सिंह विष्णु ने की थी, जो ऑप्शन ए में है तो वो करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। तमिलनाडु में स्थित पड्डुकोटई की तिरुकोरम कोंकणेश्वर मंदिर और पल्लव राम की पाँच सेल वाले गुफा मंदिर का निर्माण किसने करवाया था? तो ऑप्शन बी हो जाएगा किसने? महेंद्र वर्मन प्रथम ने करवाया था। तो ऑप्शन बी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। निम्नलिखित में से किस पल्लव राजा के शासनकाल में चीनी यात्री ह्वेसांग 640 ईस्वी में कांची आया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा नरसिंह वर्मन प्रथम, यानी कि सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से किस पल्लव राजा की हत्या चालुक्य राजा विक्रमादित्य टू ने कर दी थी? तो ऑप्शन हो जाएगा इसका डी क्या है? परमेश्वर वर्धन द्वितीय ने, यानी कि ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं। जो पांचवा क्वेश्चन है, पांचवा क्वेश्चन क्या है? निम्नलिखित में से किसने बैकुंठ पेरुमल मंदिर बनवाया था? तो बैकुंठ पेरुमल मंदिर किसने बनाया था? नंदीवर्मन टू ने बनवाया था। तो ये क्या आंसर बी करेक्ट हो जाएगा। कांचीपुरम किस राजवंश की राजधानी थी? तो कांचीपुरम जो है किसकी राजधानी थी? वो हो जाएगा सी, मतलब विजयनगर की राजधानी थी कांचीपुरम। आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से किस पल्लव राजा को मन ममलन यानी कि महान पहलवान बोला जाता है और मंदिरों का शहर महाबलीपुरम के का नाम उनके नाम पर रखा गया था? तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा क्या? नंदीवर्मन द्वितीय। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? आठ नंबर, महेंद्र मनोवन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कथनों पर विचार कीजिए। तो पहला कथन क्या है कि महेंद्र वर्मन प्रथम ने सुप्रसिद्ध संगीतज्ञ रुद्राचार्य के निर्देशन का में संगीत का अध्ययन किया था, पहला ये है। दूसरा क्या है कि नरेंद्र वर्धन वर्मन जो है नरेंद्र महेंद्र वर्मन प्रथम ने सर्वप्रथम दक्षिण भारत में अम्बटकर युक्त मंदिर में के स्थान पर सीधी साधी आकर्षक शैल मंडप वाली वस्तु, वस्तु शैली को प्रोत्साहित किया था। तो ये दोनों ऑप्शन करेक्ट हो जाएगा, तो इसलिए इसका सी आंसर करेक्ट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं हम लोग कि कांचीपुरम में कैलाशनाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो ऑप्शन ए नरसिंह वर्मन द्वितीय ने करवाया था, जो कि अभी हम लोग थोड़ा देर पहले भी डिस्कस कर चुके थे। ठीक है, नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से राष्ट्रकूट वंश की स्थापना किसने की थी? तो दंती दुर्ग ने की थी, ये भी हम लोग ने देख लिया था। ठीक है, हम लोग आगे बढ़ते हैं। क्या है क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा प्रारंभिक मध्यकालीन भारत का राजवंश अपने आप को सात्यकी के वंशज के रूप में देखता है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा क्या, राष्ट्रकूट हो जाएगा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किसने कश्मीर पर शासन नहीं किया था? तो जो सेन वंश है उसने कश्मीर पर शासन नहीं किया था। आगे बढ़ते हैं कि निम्नलिखित में से किसने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की, की थी? तो धर्मपाल ने की थी। ये हम लोग कल हम लोग देख चुके थे कि धर्मपाल ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है हमारा कि निम्नलिखित में से किसने एक कविता महामाद्रा माही विजया की रचना की है? तो ऑप्शन ए करेक्ट हो जाएगा क्या, काक काकवती राज। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, निम्नलिखित में से किसने पाल शासक को रुम्हा नाम दिया था? तो इसका उत्तर हो जाएगा बी सुलेमान ने। ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। तो दोस्तों ये तो था हमारा मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। अब हम लोग थोड़ा सा वन लाइनर क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट, तो जल्दी हो जाएगा वो। तो पल्लव वंश के बारे में पहला क्वेश्चन क्या है, पल्लव वंश का संस्थापक कौन था? तो सिंह विष्णु था। सिंह विष्णु ने अपनी राजधानी कहाँ बनाई थी? तो कांची बनाई थी। सिंह विष्णु किस धर्म को मानता था? तो वैष्णव धर्म को। अवनीश सिंह को किसको कहा जाता है? तो सिंह विष्णु को कहा जाता है। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। सिंह विष्णु के दरबार में रहने वाले लेखक का नाम क्या था? तो भारवी था। का कीरा तार्जिनियम के लेखक कौन है? तो भारवी है। महाविलास प्रहस, प्रसहन प्रहसन की रचना किसने की थी? तो महेंद्र वर्मन ने की थी। महेंद्र वर्मन भी एक राजा थे। पल्लवों के समय में ज्ञान और शिक्षा का केंद्र कहाँ था? तो कहाँ था? कांची में था। आगे बढ़ते हैं हम लोग नेक्स्ट नाइन नंबर क्वेश्चन में। तो नाइन नंबर क्वेश्चन क्या है कि महेंद्र वर्मन किस धर्म का अनुयायी था? तो जैन धर्म का था। कांची का कैलाश मंदिर और सत्य पगोड़ा के शोर मंदिर किसके शासनकाल में बने थे? तो पल्लव के शासनकाल में बने थे। ये सारा हम लोगों ने कल डिस्कस किया था, तो आज हम लोग उसी का क्वेश्चन देख रहे हैं। नरसिंह वर्मन प्रथम ने किसे हरा कर हरा कर महामल और वा, वातापी कोंडा की उपलब्धियाँ प्राप्त की थी? तो पुलसिंह पुलकेशिन टू को। नरसिंह वर्मन द्वितीय ने किसे हराया था? तो पुलकेशिन टू को हराया था। उसके बाद उसने उन्होंने वातापी कोंडा की उपाधियाँ धारण की थी। किस राजा ने जयसिंह शंकर भक्त और अगम प्रिय की उपाधियाँ धारण कर ली थी? तो नरसिंह वर्मन टू ने भी ने भी ये ये ने भी ये उपाधि धारण की थी। ठीक है, आगे हम लोग बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कांची कांची का जो कैलाश मंदिर और महाबलीपुरम मंदिर है, इसका निर्माण किसने कराया था? तो नरसिंह वर्मन टू ने करवाया था। न्यायभ्यास न्याय न्यायभास की रचना किसने, किस पंडित ने की थी? तो वात्सायन ने की थी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। वैकुंठ पेरुमल मंदिर और कांची के मुक्तेश्वर मंदिर का निर्माण किसने कराया था? नंदीवर्मन टू ने। प्रसिद्ध वैष्णव संत तिरुमंगई अलवर किसके समकालीन थे? तो नंदीवर्मन द्वितीय के समकालीन थे। पल्ली, पल्लव वंश का अंतिम शासक कौन था? तो अपराजित था। अपराजित का शासनकाल क्या है? तो आठ सौ उनहत्तर, आठ सौ उनासी ईस्वी से आठ सौ संतानवे ईस्वी। अपराजित को किसने पराजित किया था? तो तो क्या हो जाएगा? आदित्य प्रथम ने अपराजित को पराजित किया था। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि आदित्य प्रथम कहाँ का राजा था? तो आदित्य प्रथम जो है कहाँ का राजा था? चोल वंश का राजा था। आगे बढ़ते हैं हम लोग। दंती दुर्ग ने राष्ट्रकूट की स्थापना कब की थी? तो सात सौ बावन ईस्वी में दंती दुर्ग ने राष्ट्रकूट वंश की स्थापना की थी। दंती दुर्ग ने अपना राजधानी कहाँ बनाया था? तो मानकेर अथवा मान्य खेत में बनाया था अपना राजधानी। आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? उज्जैनी के हिरण्य हिरण्यगर्भ यज्ञ किसने करवाया था? तो दंती दुर्ग ने कराया था। राष्ट्रकूट वंश का महान शासक कौन कहलाता है? तो कृष्ण प्रथम कहलाता है। एलोरा में शिव मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो कृष्ण प्रथम ने कराया था। हम लोगों ने एक डिस्कस भी किया था कि एलोरा मंदिर जो है, एलोरा की जो गुफाएँ हैं वो कहाँ है? महाराष्ट्र में। और इसे किसने बनवाया था? तो राष्ट्रकूट के शासक ने बनाया था। और शासक का नाम क्या था? कृष्ण प्रथम था। राष्ट्रकूट वंश का वह पहला, का पहला शासक कौन था? तो ध्रुव था। कौन था? ध्रुव। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि कौन शासक धारावर्ष के नाम से प्रसिद्ध है? तो ध्रुव जो था वो धारावर्ष के नाम से भी जाना जाता था। ध्रुव के बाद राष्ट्रकूट वंश का महान शासक कौन हुआ? तो गोविंद तृतीय हुआ। ठीक है, अब हम लोग आगे देखते हैं, राजा नागभट द्वितीय को किसने परास्त किया था? तो गोविंद तृतीय ने राजा नागभट द्वितीय को परास्त किया था। आगे बढ़ते हैं, अमोघ वर्ष के गुरु का नाम क्या था? तो गुरु जैन आचार्य जिनसेन। ये कौन थे? ये अमोघ वर्ष के गुरु थे। आगे बढ़ते हैं, ग्यारहवां नंबर क्वेश्चन क्या है? अमोघ वर्ष ने कन्नड़ भाषा में किसकी रचना की थी? तो कविराज मार्ग की स्थापना क्या थी? अमोघ वर्ष ने की थी। कौन से भाषा में? तो कन्नड़ भाषा में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने राष्ट्रकूट शासकों को भारत का सर्वश्रेष्ठ शासक कहा है? तो अल मसूदी ने राष्ट्रकूट शासक को भारत का सर्वश्रेष्ठ शासक कहा है। नेक्स्ट देखते हैं, राष्ट्रकूट वंश का अंतिम महान शासक कौन था? तो कृष्ण तृतीय जो है राष्ट्रकूट वंश का वो अंतिम और महान शासक था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कृष्ण तृतीय के दरबार में रहने वाले विद्वान कवि का नाम क्या था? तो पोन्न था। ये हम लोगों ने कल डिस्कस किया था। शांति पुराण की रचना किसने की थी? तो पोन्न ने की थी। ये भी हम लोगों ने कल डिस्कस किया था। आगे देखते हैं हम लोग सोलहवां क्वेश्चन कि एलोरा और एलिफेंटा गुफाओं का मंदिर का निर्माण जो है किसने कराया था गुफाओं का? तो राष्ट्रकूट शासकों ने करवाया था। एलोरा में कितने गुफाएं हैं? तो चौंतीस गुफाएं कल हम लोग देखे थे, जिसमें कि जो है एक से बारह तक जैन बौद्ध धर्म के हैं और जो है बारह से जो चौबीस हैं वो है किसके हैं? तो वो जैन धर्म के हैं। इस तरह से ये गुफा में क्या है किया गया। तो देखिए यहाँ पे अठारहवां क्वेश्चन भी आ गया कि एलोरा के गुफा में एक से बारह तक किस धर्म का गुफा है? तो बौद्ध धर्म का है। गुफा तेरह से बीस तक किस धर्म का गुफा है? तो हिंदुओं का है। और गुफा इक्कीस से चौंतीस तक जो किस धर्म का गुफा है? तो जैन धर्म का है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का क्वेश्चन था। अब हम लोग जो है आज के पार्ट के ऊपर चलेंगे।
तो दोस्तों हमारा जो आज का टॉपिक है उसमें हम लोग जो है कुछ कुछ वंश के बारे में पढ़ेंगे, जो कि आखिरी हमारा इस Ancient history का पार्ट है। जो उसमें जो टॉपिक है उसमें हम लोग किसके किसके बारे में पढ़ेंगे, तो पाल वंश के बारे में पढ़ेंगे, फिर सेन वंश के बारे में पढ़ेंगे, फिर कश्मीर के राजवंश के बारे में पढ़ेंगे, फिर चौहान वंश, परमार वंश, फिर चंदेल वंश, फिर सोलंकी वंश, गुर्जर प्रतिहार वंश, गढ़वाल वंश, कलचुरी वंश और सिसोदिया वंश। तो इतना पढ़ने के बाद क्या होगा, हमारा जो ये Ancient history का पूरा पार्ट है खत्म हो जाएगा। तो चलिए हम लोग धीरे धीरे करके सारा वंश को एक एक बार करके देख लेते हैं। तो पहला वंश जो है हमारा वो कौन सा है, पाल वंश है। पाल वंश की जो स्थापना है उसके बारे में बोला जाता है कि जो उसके संस्थापक थे वो कौन थे, गोपाल थे। इन्होंने कब 750 ईस्वी में इसकी स्थापना की थी, ठीक है। और इसकी जो राजधानी थी वो कहाँ थी, मुंगेर थी। मुंगेर कहाँ है आप लोगों को पता ही है, बिहार में है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, जो गोपाल था, ये जो पाल धर्म का, ये ये जो पाल वंश का जो ये अनुयायी था, ये क्या था, बौद्ध धर्म का अनुयायी था। इसने उदंतपुरी विश्वविद्यालय की स्थापना भी की थी। पाल वंश के प्रमुख शासन कौन कौन थे, शासक कौन कौन थे, तो धर्मपाल, देवपाल, नारायणपाल, महिपाल व नाय नयपाल, ये सब क्या थे, पाल वंश के संस्थापक थे। कन्नौज के त्रिपक्षीय संघर्ष पाल वंश, गुर्जर प्रतिहार वंश और राष्ट्रकूट के बीच में हुआ था। इसमें पल्लव की ओर से सर्वप्रथम धर्मपाल शामिल हुआ था। पल्लव वंश का सबसे महान शासक धर्मपाल जो था, पाल वंश का जो सबसे महान शासक था वो कौन था, धर्म था, धर्मपाल था। इसी ने विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना की थी। विक्रमशिला विश्वविद्यालय कहाँ है, तो भागलपुर में है। भागलपुर से आपका जो 24 किलोमीटर आप जब पूरब की ओर जाएंगे तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना वहीं पे, वहीं पे अभी विक्रम, विक्रमशिला के अवशेष भी मिलते हैं। आगे बढ़ते हैं, ग्यारहवीं सदी के गुजराती कवि सोडल ने धर्मपाल को उत्तरा, उत्तरापथ की स्वामी की उपाधि से संबोधित किया था, ठीक है। उदंतपुरी जो है ये बिहार के प्रसिद्ध बौद्ध मठ का निर्माण किसने करवाया था, तो देवपाल ने करवाया था। तो ये था हमारा पाल वंश। हम लोग अब नेक्स्ट बढ़ेंगे एक नए वंश के बारे में। तो नेक्स्ट जो नया वंश है वो है सेन वंश। सेन वंश के बारे में क्या जानकारी है कि सेन वंश की जो स्थापना है वो समंत सेन ने राढ़ में की थी, ठीक है। इसकी राजधानी क्या है, वो नदिया लखनौती में पड़ती है, ठीक है। राजधानी जो है कहाँ है, वो नदिया में थी। उसके बाद क्या है, सेन वंश के जो प्रमुख शासक थे ये कौन कौन थे, ये थे विजय सेन, बल्लाल सेन और लक्ष्मण सेन। सेन वंश के प्रथम स्वतंत्र शासक थे विजय सेन, जो शिव धर्म के अनुयायी थे। दास दान सागर और अद्भुत सागर की रचना रचना जो है सेन शासक बल्लाल सेन ने की थी। तो इससे यह ज्ञात होता है कि जो बल्लाल सेन थे वो उन्हें साहित्य में बहुत ज़्यादा रुचि थी, इंटरेस्ट था, ठीक है। अद्भुत सागर को लक्ष्मण सेन के ने पूर्ण रूप दिया था। ये जो अद्भुत सागर था इसके ये बल्लाल सेन जो ये पूरा नहीं कर पाए थे इस बुक को, तो ये लक्ष्मण सेन है, इन्होंने इस बुक को पूरा किया था फिर बाद में। फिर क्या है नेक्स्ट क्वेश्चन, लक्ष्मण सेन की राज्यसभा में गीत गोविंद के लेखक, ये गीत गोविंद जो बहुत फेमस पुस्तक है, ये बहुत बार क्वेश्चन भी आया है कि गीत गोविंद के रचयिता कौन है, तो जयदेव है। कौन है? जयदेव। और क्या है, पवन दूत के लेखक धोई और ब्राह्मण सर्वस्व के लेखक हलायुध भी रहते थे। तो ये लक्ष्मण सेन के दरबार में कौन कौन से लेखक रहते थे? तो गीत गोविंद के ज, के जय के लेखक जयदेव, पवन दूत के लेखक धोई और ब्राह्मण सर्वस्व के लेखक हलायुध भी रहते थे। हलायुध जो है लक्ष्मण सेन का प्रधान न्यायाधीश और मुख्यमंत्री था। तो हलायुध कौन था? लक्ष्मण सेन का प्रधान प्रधान मुख्य न्यायाधीश था और मुख्यमंत्री भी था। विजय सेन ने देवपाड़ा में प्रद्युमेश्वर मंदिर यानी कि शिव जी का जो एक मिसाल मंदिर की स्थापना करवाया था। सेन राजवंश का प्रथम राजवंश था, सेन राजवंश प्रथम राजवंश था जिसने अपना अभिलेख सर्वप्रथम हिंदी में उत्कीर्ण किया था। तो ये देखिए हम लोग अभी फर्स्ट टाइम ये देख रहे हैं कि जो सेन वंश का जो सेन जो राजवंश था इसने जो अपना अभिलेख है ये हिंदी में उत्कीर्ण करवाया था। तो इससे हम लोग ये ज्ञात करते कर सकते हैं कि जो पहले जो हिंदी में जो उल्लेख किसने करा सर्वप्रथम, तो सेन राजवंश के करवाया था। इसके पहले तो आप लोगों ने देखा ही होगा किसी ने पाली में करवाया था, किसी ने संस्कृत में करवाया था। तो ये सेन ही पहला राजवंश है जिसने हिंदी में इसे करवाया था। नेक्स्ट है क्या कि लक्ष्मण सेन जो है बंगाल का अंतिम हिंदू राजा था। तो लक्ष्मण सेन जो है बंगाल का अंतिम हिंदू राजा था। अब हम लोग जो नेक्स्ट पढ़ेंगे वो हम लोग पढ़ेंगे कश्मीर के राजवंश के बारे में। कश्मीर के राजवंश में जो है इसके बारे में हम लोग जानकारी लेंगे। तो इसके जो जो है शासक कौन थे, तो शासक वंश का जो कालक्रम था इसे, इसके थे कारकोट वंश, उत्पल वंश और लोहार वंश, जो कंक, ये कश्मीर में शासक थे। उसके बाद क्या है, सातवीं सदी में दुर्लभ वर्धन नामक व्यक्ति ने कश्मीर में कारकोट वंश की स्थापना की थी। तो ये जो कारकोट वंश पढ़े तो इसकी स्थापना किसने की थी? दुर्लभ वर्धन ने, वर्धन ने की थी। कब की थी? तो सातवीं शताब्दी में की थी। प्रतापपुर नामक नगर की स्थापना किसने की थी? तो दुर, दुर्लभक ने की थी। ये जो दूसरे शासन है कि उसमें क्या है, दुर्लभक ने की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, कार्टोक वंश का सबसे प्रतापी राजा कौन था? तो ललितादित्य मुक्तापीठ था। ठीक है, कश्मीर का मार्तंड मंदिर का निर्माण ललितादित्य के द्वारा करवाया गया था। क्वेश्चन ये आया है एक बार कि कश्मीर का जो मार्तंड मंदिर का निर्माण किसने कराया था? तो ललितादित्य ने करवाया था। कारकोट वंश के बाद कश्मीर का उत्पक वंश का शासन हुआ। तो कारकोट जब वंश हो गया तो इसके बाद कश्मीर में जो ये कश्मीर राजवंश है इसमें किसका शासक हुआ? तो उत्पक वंश का शासन हुआ। अवंती वर्मन के अभियंता सुई ने सिंचाइयों के लिए नहर का निर्माण कराया। अवंती वर्मन जो है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है, आपको इसके बारे में मैं आगे थोड़ा बताऊंगा क्या है, ठीक है। फिर क्या उन्नीस सौ ईस्वी में उत्पक वंश की रानी दिद्दा ने एक महत्वाकांक्षी शासिका हो गई, ठीक है। अब हम लोग आगे इसी के बारे में थोड़ा और जानकारी लेंगे। तो क्या है, उत्पक वंश के बाद कश्मीर पर लोहार वंश का शासन हुआ। जब उत्पक वंश का समाप्ति हो गया तो कश्मीर पर किस वंश का शासन हुआ? लोहार वंश का। और लोहार वंश का जो संस्थापक था उसका नाम क्या था? संग्राम राज था। तो ये संग्राम राज जो है यही था लोहार वंश का संस्थापक। फिर क्या, संग्राम राज के बाद के उन्नत राजा हुआ। संग्राम संग्राम राज के बाद जो उन्नत है वो राजा हुआ। इसकी पत्नी जो है सूर्यमयी सुरमती थी, ने प्रशासन को सुधारने में उसकी सहायता की। जो सुरमती सुरमती जो थी ये किसकी उन्नत की पत्नी थी और इन्होंने जो प्रशासन सुधारने में सुन्नत की सहायता की, किसकी सहायता की? तो उन्नत की सहायता, उन्नत की सहायता की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट में है पॉइंट कि लोहार वंश का जो शासक था हर्ष विद्वान, कवि और कई भाषाओं का ज्ञाता था। ये जो हर्ष विद्वान था ये कवि था, हर्ष था, ये विद्वान भी था, कवि था और कई भाषाओं का ज्ञाता भी था। कलहन जो है हर्ष का आश्रित कवि था। जो कलहन है ये हर्ष का क्या है, ये है कवि था, यहाँ पे आश्रित कवि था। जयसिंह लोहार वंश का अंतिम शासक था जिसने 1128 ईस्वी से 1155 ईस्वी तक शासन किया। जयसिंह के शासन के साथ ही कलहन की राज तरंग तरंगिनी का विवरण समाप्त होता है। ये जो राजतरंगी लेखक है लेखक है ये क्या है, मतलब ये एक बुक है राजतरंगिनी। इसका जो है किस किसने लिखा था, इसका लेखक कौन है, तो कलहन ने लिखा था। अवंतीपुर नामक नगर की स्थापना किसने की थी, तो अवंती वर्मन ने की थी। मैंने पिछले स्लाइड में बताया था कि जो अवंती वर्मन है इसके बारे में कि इन्होंने क्या है अवंतीपुर नामक जगह की रचना की थी। और इसमें एक इंपॉर्टेंट पॉइंट एक और बनता है कि जो राजतरंगिनी पुस्तक है इसका लेखक कौन है, तो कलहन है। चलिए हम लोग अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं आगे कौन सा वंश है। तो आगे है चौहान वंश। चौहान वंश क्या है, तो चौहान वंश का संस्थापक कौन था, तो वासुदेव था। इस वंश की प्रारंभिक राजधानी अहिछत्र थी। बाद में अजय राय द्वितीय ने अजमेर नगर की स्थापना की और उसे अपनी राजधानी बना लिया। तो जो चौहान वंश का जो संस्थापक था वो कौन था, तो वो वासुदेव था। और इसकी प्रारंभिक राजधानी क्या कहाँ थी, अहिछत्र थी। बाद में इसी ने ये जो अजय राय है द्वितीय है, इन्हों ये राजा जब बने तो इन्होंने अजमेर नगर की स्थापना की और उसे अपनी राजधानी बना लिया। इस वंश का सबसे शक्तिशाली शासक हुआ था अर्णोराज का पुत्र विग्रह राज चार, जो कि विशलदेव मतलब ग्यारह सौ तिरपन से ग्यारह सौ तिरसठ ईस्वी तक राज किया। हरि केली नामक संस्कृत नाटक के रचयिता विग्रह राज फोर था। सोमदेव विग्रह राज फोर के कवि थे। सोमदेव जो थे ये कौन थे, विग्रह राज के फोर के कवि थे। इन्होंने ललित विग्रह नाटक, ठीक है, ललित विग्रह राज ना, नामक नाटक लिखा था, ठीक है। अढ़ाई दिन का मतलब अढ़ाई दिन का झोपड़ा नामक जो मस्जिद शुरू हुआ था उसमें विग्रह जो विग्रह फोर ने ही यह एक जो ये विद्यालय था, इसका ये जो अढ़ाई दिन का नाटक ये जो मस्जिद शुरू हुआ था ये क्या था, विद्यालय था। और ये किसने बनाया था, तो ये विग्रह राज फोर ने बनवाया था। तो इस वंश का जो अंत, इस वंश का अंतिम शासन कौन था, ये तो पृथ्वीराज तृतीय था। कौन था, पृथ्वीराज तृतीय या पृथ्वीराज चौहान भी हम लोग इसको बोलते हैं। रणथंभौर के जैन मंदिर का शिखर पृथ्वीराज तृतीय ने बनवाया था। रणथंभौर में जो जैन मंदिर है उसका जो शिखर है, सबसे ऊपर वाला चोटी जो है, उसको किसने बनाया था, पृथ्वीराज तृतीय ने। तराइन का प्रथम युद्ध जो कि एक ग्यारह सौ इक्यानवे ईस्वी में हुआ था, जिसमें पृथ्वीराज तृतीय ने मोहम्मद गौरी को हरा दिया था, ठीक है। तराइन का द्वितीय युद्ध जब युद्ध जब ग्यारह सौ बिरानवे में हुआ, इसमें मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज को हरा दिया था। जब हम लोग एक एक मैं अब एक काम करूंगा आप लोगों के लिए कि मैं एक जो युद्ध का टॉपिक है आप लोगों के लिए लेकर आऊँगा कि जो प्रमुख युद्ध हैं पूरे Ancient history से लेकर के मॉडर्न हिस्ट्री तक जो प्रमुख प्रमुख युद्ध हैं उसके बारे में आप लोग को एक दिन टॉपिक लेकर के आऊँगा और सारा युद्ध के बारे में डिस्कस करूँगा। फिर आगे क्या है, चंद्रवरदाई जो है पृथ्वीराज तीन का जो है वह राजकवि था, जिसकी रचना क्या है, पृथ्वीराज रासो। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट पुस्तक है पृथ्वीराज रासो, इसकी जो ये किसने रचना की थी, तो चंद्रवरदाई ने की थी।
नेक्स्ट है परमार वंश। परमार वंश के बारे में जानकारी यह है कि इसकी जो राजधानी है ये कहाँ थी? उज्जैन थी। और इसका जो जो राजा जो इसका संस्थापक था वो कौन था? उपेंद्र राज था, ठीक है। जो ये जो इसकी राजधानी का दूसरा नाम भी क्या है? धारा नगरी है, जो जिसको अभी हम जो जो प्राचीन में उसका क्या राजधानी था? उज्जैन था। नेक्स्ट है क्या परमार वंश का सबसे शक्तिशाली शासक कौन था? भोज, जिसे हम लोग राजा भोज के भी नाम से जानते हैं। राजा भोज ने भोपाल के दक्षिण में भोजपुर नामक झील का निर्माण करवाया था। नैषधीय चरित्र के रचकार थे श्री हर्ष थे, ठीक है। राजा भोज ने चिकित्सा, गणित और व्याकरण पर अनेक ग्रंथ लिखे, तो इससे पता चलता है कि राजा भोज को भी जो है साहित्य में बहुत ज़्यादा रुचि थी। कविराज की उपाधि से विभूषित शासक था, कौन था? तो वह राजा भोज ही था। इसे कविराज की उपाधि भी धारण थी। नेक्स्ट क्या है, भोज ने अपनी राजधानी में सरस्वती मंदिर का निर्माण कराया था। तो सरस्वती मंदिर का किसने निर्माण कराया था? तो भोज ने करवाया था। नेक्स्ट क्या है कि इस मंदिर के परिसर में संस्कृत विद्यालय भी खोला गया था। तो इस मंदिर में जो सरस्वती मंदिर के जो परिसर में एक संस्कृत विद्यालय भी खोला गया था। नेक्स्ट क्या है कि राजा भोज के शासनकाल में धारा नगरी विद्या और विद्वानों के प्रमुख केंद्र था। तो ये धारा नगरी थी जो कि राजधानी थी किसकी? परमार वंश की। ये क्या है, विद्वा विद्या और विद्वानों के लिए प्रमुख केंद्र थी। भोज ने चित्तौड़ में त्रिभुवन नारायण मंदिर का निर्माण कराया था। जो राजा भोज है इन्होंने चित्तौड़ में त्रिभुवन नारायण मंदिर का भी निर्माण कराया था। परमार वंश के बाद तोमर वंश का शासन हुआ, उसके बाद फिर चौहान वंश का, और अंततः जो है बारह सौ संतानवे ईस्वी में अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति नसरत खां और अलुक खां ने मालवा पर अधिकार कर लिया। भोजपुर नगर की स्थापना किसने की थी? तो राजा भोज ने की थी, ठीक है। चलिए हम लोग अब नेक्स्ट देखते हैं। नेक्स्ट है चंदेल वंश। तो जो चंदेल वंश है ये बुंदेलखंड की भूमि पर बना हुआ है, ये वंश है बना हुआ था। ये क्या है, स्वतंत्र राजनीतिक इतिहास था इसका। तो इसके संस्थापक कौन थे? तो नन्नुक थे। इन्होंने कब इसका संस्था स्थापना किया था? तो 831 ईस्वी में किया था। इसकी राजधानी कहाँ थी? तो खजुराहो थी। प्रारंभ में इसकी राजधानी कहाँ थी? कलिंजर थी, महोबा जिसे भी हम लोग बोलते हैं। राजा धंग ने अपनी राजधानी कलिंगर में खजुराहो में स्थानांतरित किया था। जो कलिंगर में पहले इस राजधानी थी, राजा धंग ने उसे क्या किया, बाद में खजुराहो स्थानांतरित कर दिया। चंदेल वंश का प्रथम स्वतंत्र और सबसे प्रतापी राजा कौन था? तो यशोवर्मन था। यशोवर्मन ने कन्नौज पर आक्रमण कर प्रतिहार राजा देवपाल को हराया और उसने उससे एक विष्णु की प्रतिमा ली, प्राप्त की, जिससे उसने खजुराहो के विष्णु मंदिर में स्थापित कर दिया। तो खजुराहो में जो है विष्णु मंदिर है, बहुत फेमस है। उसकी जो प्रतिमा है वो उसकी किसने स्थापना की थी? तो यशोवर्मन ने की थी। और वो जो प्रतिमा उन्होंने कहाँ से लिया था? तो देवपाल को हराकर उनसे उन्होंने वो विष्णु की प्रतिमा हासिल की थी। धंग ने ही जिननाथ, विश्वनाथ, वैद्यनाथ मंदिर का निर्माण कराया था। उसके बाद धन ने जो है, धंग ने क्या क्या किया था? तो गंगा यमुना के पवित्र संगम में शिव की आराधना करते हुए अपने शरीर का त्याग कर दिया था। तो धर्म धंग ने इस तरह से अपना शरीर का त्याग कर दिया था।
नेक्स्ट है कि चंदेल शासक विद्याधर ने कन्नौज के प्रतिहार शासक राज्यपाल की हत्या कर दी थी, क्योंकि उसने महमूद के आक्रमण का सामना किए बिना ही आत्मसमर्पण कर दिया था। विद्याधर ही अकेला भारतीय नरेश था जिसने महमूद गजनी की गजनवी गजनी की महत्वाकांक्षाओं का सफलतापूर्वक प्रतिरोध किया था। ये जो महमूद गजनी था, इसके बारे में हम लोग जब मिडिवल हिस्ट्री में पढ़ेंगे तो इसके बारे में पढ़ेंगे। तो इसके जो इस, इसका जो विरोध किया था किसने किया था? तो विद्यासागर ने किया था। चंदेल शासक कीर्तिवर्मन की राज्यसभा में रहने वाले कृष्ण मित्र मिश्र ने प्रबोध चंद्रोदय की रचना की थी। तो प्रबोध चंद्रोदय एक जो है बुक है, इसकी रचना किसने की थी? तो कृष्ण मित्र ने की थी। कीर्तिवर्मन ने महोबा के समीप कीर्ति सागर नामक जलाशय का निर्माण करवाया था। अल्लाह उदल नामक दो सेना नायक परमंदी देव के दरबार में रहते थे, जिन्हें, जिन्होंने पृथ्वीराज चौहान के साथ युद्ध करते हुए अपनी जान गंवाई थी। जो पृथ्वीराज चौहान के बारे में हम लोग भी पढ़ लेंगे थोड़ा सा, तो ये जो है बहुत ही महान शासक हुआ करते थे चौहान वंश के। ठीक है, उसके बाद क्या चंदेल वंश के अंतिम शासक कौन थे? तो परम परमदीर देव है। ये इन्होंने कब कब ये क्या हुआ था इनका? तो दो हज़ार दो बारह सौ दो ईस्वी में कुतुबुद्दीन ऐबक की अधीनता स्वीकार कर ली थी इसने। इस पर इसके मंत्री जो अजय देव थे ने उसकी क्या कर दी, हत्या कर दी थी कि आप ये इन्होंने क्या किया था, कुतुबुद्दीन ऐबक के सामने उनकी अधीनता स्वीकार कर ली थी। और ये जो बुंदेलखंड है, इसकी जो, इसका जो प्राचीन नाम है ये क्या है, जेजाक भुक्ति है। ठीक है, हम लोग चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है सोलंकी वंश। सोलंकी वंश का जो स्थापना स्थापक था वो कौन, संस्थापक था वो कौन था? वो मूलराज प्रथम था। इसकी राजधानी कहाँ थी? तो अहिलवाड़ थी। मूलराज प्रथम जो था क्या था, शैव धर्म का अनुयायी था। और क्या था, भीम प्रथम ने शासनकाल में मोहम्मद गजनी ने सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था। तो ये जो सोमनाथ मंदिर पर आक्रमण किया था मोहम्मद गजनी ने, और इसने इसने क्या किया, सोमनाथ मंदिर को लूटा था। फिर क्या है, भीम प्रथम के सामंत बीमल ने अबू पर्वत पर दिलवाड़ा का प्रसिद्ध जैन मंदिर बनवाया था। तो ये बहुत ही फेमस मंदिर है और ये क्या है, बार बार ये क्वेश्चन आता है कि दिलवाड़ा का जो जैन मंदिर है ये क्या, ये कहाँ स्थित है, ठीक है, और ये क्या आता है, ये तो अबू पर्वत पर स्थित है। ठीक है, तो ये किस, ये और ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है कि दिलवाड़ा का जो प्रसिद्ध मंदिर है वह किस धर्म के लिए है, तो जैन जैन धर्म के लिए, और ये क्या है, जैन मंदिर है। नेक्स्ट क्या है कि सोलंकी वंश का जो प्रथम शक्तिशाली शासक था वो कौन था, जयसिंह सिद्धराज था। माउंट आबू पर्वत राजस्थान जो है पर एक मंडप बनाकर जयसिंह सिद्धराज ने अपने सात पूर्वजों की गजारोही मूर्तियों की स्थापना की थी। जो माउंट आबू आबू पर्वत है इस पर एक मंडप बनाकर जयसिंह सिद्धराज ने सात, अपने सात पूर्वजों की मूर्ति की स्थापना की थी और उसकी वहां पे पूजा करने लगे थे वो लोग। नेक्स्ट है मोढेरा के सूर्य मंदिर का निर्माण सोलंकी राजाओं के शासनकाल में हुआ था। सिद्धपुर के रुद्रम महाकाल, रुद्र महाकाल के मंदिर का निर्माण जयसिंह सिद्धराज ने ही किया था। सोलंकी शासक कुमार पाल जैन मातानुयायी था। वह जैन धर्म के अंतिम राजकीय प्रवर्तक के रूप में प्रसिद्ध है। सोलंकी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो भीम द्वितीय था। ये क्वेश्चन भी एक दो बार पूछा गया कि सोलंकी वंश का अंतिम शासक कौन था? तो भीम द्वितीय। भीम द्वितीय के एक सामंत लवन प्रसाद ने गुजरात में बघेल वंश की स्थापना की थी। बघेल वंश का कर्ण जो था वो कर्ण द्वितीय गुजरात का अंतिम हिंदू शासक था। उसने अलाउद्दीन खिलजी की सेनाओं का मुकाबला किया था। प्रसिद्ध जैन विद्वान हेमचंद जयसिंह सिद्धराज के दरबार में रहता था। तो ये था हमारा। अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। कुछ कुछ छोटे छोटे राजवंश भी थे, तो उसमें से कौन थे? गुर्जर प्रतिहार वंश। तो गुर्जर प्रतिहार वंश क्या था? तो प्रतिहार वंश को गुर्जर प्रतिहार वंश की छठी शताब्दी से दस सौ छत्तीस ईस्वी तक इसलिए कहा गया क्योंकि ये गुर्जरों की एक शाखा थी, जिसकी उत्पत्ति गुजरात व दक्षिण पश्चिम राजस्थान में हुई थी। गुर्जर प्रतिहार वंश की स्थापना नागभट्ट नामक एक सामंत ने 725 ईस्वी में की थी। नागभट्ट के भतीजे का का पुत्र वत्सराज इस वंश का प्रथम शासक था, जिसने सम्राट की पदवी धारण की थी। ठीक है, वत्सराज के पुत्र नागभट्ट द्वितीय ने 816 ईस्वी के लगभग गंगा की घाटी पर हमला किया और कन्नौज पर अधिकार कर लिया। वहां के राजा को गद्दी से उतारकर वह अपनी राजधानी कन्नौज ले आया। तो इसने क्या किया, अपनी जो राजधानी है वह कहाँ ले आई? कन्नौज ले आई। नागभट्ट द्वितीय भी राष्ट्रकूट राजा गोविंद तृतीय से पराजित हुआ था। इस वंश के अंतिम, इस वंश के अंतिम राजा कौन थे गुर्जर प्रतिहार के? तो यशपाल थे, जो, जो कि कब तक, कब शासन कर रहे थे? तो 1036 ईस्वी तक शासन कर रहे थे। नेक्स्ट है गढ़वाल वंश। गढ़वाल वंश की स्थापना गुर्जर प्रतिहारों के बाद चंद्रदेव महाराजा धीराज जी, जो कि जिनकी उपाधि थी, जिन्होंने अपनी उपाधि रखी थी महाराजा धीराज ने की थी। कहाँ की थी? तो कन्नौज में की थी, गढ़वाल वंश की। उन्होंने 1080 से 1100 ईस्वी तक शासन किया था। गढ़वाल शासकों को काशी नरेश के रूप में भी जाना जाता है। क्यों जाना जाता है? क्योंकि ये जो, ये, ये जो वंश है ये कहाँ पर था? बनारस के आसपास में पाया जाता था, इसीलिए गढ़वालों को काशी नरेश के रूप में भी जाना जाता है। चंद्रदेव के पौत्र गोविंद चंद्र ने युवराज के रूप में 1104 से 1114 ईस्वी तक क्या किया? शासन किया। इसके बाद वो जो राजा के रूप में ग्यारह सौ चौवन ईस्वी में एक विशाल राज्य पर शासन किया, जिसमें आधुनिक उत्तर प्रदेश और बिहार का अधिकांश भाग शामिल है। नेक्स्ट क्या है कि गोविंद चंद्र का पौत्र राजा जयचंद, जो कि हम लोग जयचंद के भी नाम से जानते हैं, जिसकी सुंदर पुत्री संयोगिता को अजमेर का चौहान राजा राज पृथ्वीराज चौहान जो था वो क्या किया? अपहरण करके लेके चला गया। फिर क्या हुआ, इस कांड से दोनों में जो है जो क्या हुआ, शत्रुता पैदा हो गई। फिर जब जब पैदा हो गई शत्रुता तो तुर्कों पर ने पृथ्वीराज पर हमला किया। तो कौन हमला किया था? तो मोहम्मद गोरी ने किया था। उस समय क्या हुआ, जयचंद ने उसका सहायता नहीं की और क्या हुआ फिर उन्नीस सौ ग्यारह सौ बिरानवे ईस्वी में तराइन के युद्ध में, दूसरे युद्ध में पृथ्वीराज क्या हुआ, हार गया और वह खुद को मार दिया, मार लिया अपने आप को। क्या किया, प्राणांत कर लिया खुद को, मतलब आत्महत्या कर ली उसने युद्ध में हारने के बाद। फिर दो वर्ष, दो वर्ष के बाद क्या हुआ, उन्नीस सौ चौवन ईस्वी में चंद्र चंदावर के युद्ध में तुर्क विजेता शहाबुद्दीन मोहम्मद गोरी ने जयचंद को भी हराया और मार डाला। तो इस तरह से गढ़वाल वंश का जो है अंत हो गया।
दो छोटे छोटे और वंश हैं, कलचुरी वंश। कलचुरी वंश का जो संस्थापक था वो कौन था? कोकल था, जिसने 855 45 ईस्वी में इसकी स्थापना की थी। गांगेय, जिसका की उपाधि था विक्रमादित्य, ने 1019 से 1024 ईस्वी तक त्रिपुरी पर जो है राज राज क्या किया, शासन किया, जो त्रिपुरी क्या थी, राजधानी थी कलचुरी वंश की। इसके बाद जो पुत्र था इसका कौन था, तो लक्ष्मी कर्ण था, जिसे हम लोग कर्ण भी जानते हैं। ये बहुत ही प्रतापी राजा था। इसने 1040 ईस्वी 1070 ईस्वी तक इसका, इस पर शासन किया। फिर क्या है कि उसने चालुक्य भीम नरेश भीम के साथ मिलकर मालवा के परमार वंश को के साथ भेज को भेजकर उसको भी परास्त कर दिया। और फिर क्या किया, कर्पूर मंजरी नामक जो पुस्तक है, कर्पूर मंजरी बहुत ही फेमस पुस्तक है। ये क्या है, ये राजशेखर जो है इन्होंने ही इसकी रचना की थी। तो ये कर्पूर मंजरी के जो पुस्तक के लेखक हैं राजशेखर, ये कलचुरी के ही दरबार में रहते थे। नेक्स्ट है सिसोदिया वंश। सिसोदिया वंश जो है ये सूर्यवंशी क्षत्रिय वंश से नाता रखते थे। नेक्स्ट क्या है कि मेवाड़ में सिसोदिया वंश की राज की स्थापना राणा राहप ने राहप ने की थी, जिन्हें हम लोग वंश वंश जो किसका वंशज है वो है किसका, राणा हमीर ने किया था स्थापना, ठीक है। नेक्स्ट क्या है, मेवाड़ की राजधानी कहाँ थी, तो चित्तौड़ थी। महाराणा कुंभ या महाराणा कुंभकर्ण, जिसकी मृत्यु चौदह सौ अड़सठ ईस्वी में हो गई थी, जिसने 1433 से चौदह सौ अड़सठ तक मेवाड़ के राजा थे, वहाँ पर मेवाड़ पर शासन किया था। महाराणा कुंभ की विजयों का गुणगान करता विश्व विश्वविख्यात विजय स्तंभ भारत की अमूल्य धरोहर है। और इसमें जो फिर महाराणा प्रताप भी थे, जो कि फिर हल्दी घाटी में अकबर के साथ युद्ध में हार गए थे, तो वो हम लोग मेडिवल हिस्ट्री में पढ़ेंगे। तो दोस्तों ये था हमारा आज का टॉपिक। आप बताएँ कि कैसा लगा आपको आज का टॉपिक, ज़रूर कमेंट के माध्यम से। कोई भी इंप्रूवमेंट हो ज़रूर आप कमेंट करके बता सकते हैं दोस्तों। तो मुझे आशा है कि आप लोगों को जो हमारा ये Ancient History का पूरा तेरह पार्ट है अच्छा लगा होगा। तो यदि अच्छा लगा है तो वीडियो को जो है अंत तक देखें, ज़रूर शेयर करें और और सबको लाभ लाभ लेने का मौका दें। तो दोस्तों कल जो है हम लोग, हो सकता है कि इस जो पूरा हम लोग जो क्वेश्चन पूरा जो हम लोग पढ़े इसका सारा क्वेश्चन लेकर के आए। उसके बाद नेक्स्ट जो है अगले बार अगले दिन से जो हम लोग फिर से स्टार्ट करेंगे तब मिडिवल हिस्ट्री मतलब मध्यकालीन भारत। तब तक के लिए धन्यवाद। आप लोग अपने जो घर में है, घर में रहें, सेफ रहें, सरकार का सरकार के नियमों का पालन करें, लॉकडाउन में अपने घर में रहें। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।